हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में भारत का भूगोल यानी कि Geography Of India को कवर करने वाले हैं। आप में से जो लोग नए होंगे प्लेलिस्ट आकर आप चेक कर लीजिएगा, काफ़ी सारा एनसीईआरटी सार संग्रह आप लोगों को दिया जा चुका है। आप जिस भी जॉब की तैयारी कर रहे हो आप एक बार अगर चेक कर लेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, आज के जो क्लास में देखने वाले हैं पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, भारत के भूगोल में काफ़ी सारे टॉपिक हैं, एक दिन में देखना शायद आप लोगों के लिए सही ना हो। मास्टर वीडियो काफ़ी लंबा हो जाने से मेरे हिसाब से काफ़ी लोग ऐसे ही हैं जो नहीं देखना पसंद करते हैं और देखते भी नहीं हैं। आज के इस क्लास में कुछ ही टॉपिक को कवर करेंगे और क्या-क्या टॉपिक है इस, इसमें पहले ये जान लीजिए, क्योंकि ये जानना काफ़ी ज़रूरी होता है कि भारत के भूगोल में क्या-क्या पढ़ना होता है। सबसे पहले सामान्य परिचय, जिसे कि अभी आप देखने वाले हो, देख भी रहे हो स्क्रीन पे। इसके बाद फटाफट सुन लीजिए, भौतिक विभाजन, जलवायु, मृदा, प्राकृतिक वनस्पति जो है, जैव विविधता, अफवाह तंत्र, जलप्रपात, झील, जल संसाधन, सिंचाई, नहर जो है आपका, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है, फिर कृषि है, पशुपालन है, खनिज संसाधन है, ऊर्जा है, परिवहन और संचार है, उद्योग है, जनसंख्या और नगरीकरण के बारे में, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के बारे में, जो सत्रहवीं भारत की वन, वन स्थिति रिपोर्ट है उसे देखेंगे, भारत के प्रमुख अनुसंधान केंद्र को देखना है, प्राकृतिक आपदा और प्रबंधन देखना है, और लास्ट टॉपिक आपका आता है मिसलेनियस यानी कि विविध आता है। विविध में सारा कुछ जो जो छूटा बढ़ा हुआ रहता है, जो कुछ कहीं नहीं दिया जा सकता है, दिया गया था, उसे विविध में इंक्लूड किया गया है। इन सारे टॉपिक को देखना है, एक दिन में देखना मेरे हिसाब से आप लोगों के लिए अच्छा नहीं होगा, इसीलिए आज के इस क्लास में देखते हैं कहाँ तक किस किस टॉपिक को कवर करते हैं। क्लास को आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। आप जिस भी जॉब की तैयारी कर रहे हो, अगर आपका अड़सठवीं BPSC है, सचिवालय है, दरोगा है, BPSC का तो खास करके यहाँ से मतलब कहीं एक फेवरेट टॉपिक रहता है। अगर आप अदर स्टेट के भी हैं, कहीं और से देख रहे हैं, यूपीपीसीएस वगैरह में भी, यहाँ से आपको पता ही है कि ये जो मतलब बुक है ये आपका इंटर मतलब नेशनल लेवल का है, इंडिया लेवल पे ये बुक है। आप जिस भी जॉब की तैयारी के लिए क्लास को देख रहे हो ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट पेज को हो सकता है देखने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आए, बट आगे आपको दिक्कत नहीं आएगी। भारत किस गोलार्ध में अवस्थित है? उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है भारत, यह तो आपको पता ही है। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आठ राज्यों से आप लोगों को पता होगा। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर गुजरती है। कह रहे हैं कि भारत को लगभग दो बराबर भागों में कौन सा अक्षांश विभाजित करता है? ठीक है, इस पॉइंट को देखिए, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश आपको यहाँ पे बताना होता है, जिसे आप कर्क रेखा के नाम से जानते हो। भारत के यहाँ पे समझिएगा, थोड़ा सा इस पेज को आप मैनेज करके देखिए आगे से।
सही से आपको देखने को मिलेगा। भारत के सबसे पश्चिमी बिंदु का नाम क्या है? गौर माता। कहाँ पर है? गुजरात में। और पूर्वी बिंदु जो है किबुथी, किबुथ, किबिथू करके है, ये कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। इन दोनों के मध्य में क्या है, सूर्योदय और जो सूर्यास्त होता है ना, उसमें लगभग कितने समय का अंतर रहता है? लगभग दो घंटे का अंतर होता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, भारतीय मानक समय रेखा साढ़े बिरासी डिग्री किस शहर से होकर गुजरती है? प्रयागराज के निकट यानी कि पास में जो मिर्जापुर है यहीं से गुजरती है। भारतीय मानक समय और ग्रीनविच माध्य समय में कितने घंटे का अंतर पूछा जाता है? साढ़े पाँच घंटे का अंतर होता है। आइए नेक्स्ट पॉइंट को देखिए। नेक्स्ट पॉइंट यानी कि लेफ्ट साइड पे फोकस करिए। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान है सातवां। भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कुल कितना परसेंट है? 2.4 परसेंट है। इस वाले पॉइंट को आप जो बॉक्स में है इसे देखिए, कह रहा है कि भारतीय भूभाग का विस्तार पूरब से पश्चिम पूछता है तो आपको 2933 यानी कि 2933 किलोमीटर बताना है, और उत्तर से दक्षिण की ओर अगर पूछेगा तो आपको 3214 किलोमीटर बता देना होता है। इस वाले राइट साइड वाले बॉक्स पे देखिए, यदि भारतीय मानक याम्योत्तर पर मध्याह्न है तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थानीय समय क्या होता है? तो यहाँ पे कितना बजेगा? ढाई बजना होता है। किस तरीके से होता है आपको पता हो तो अच्छी बात है, नहीं तो आगे अभी आप आगे देखोगे कितना डिग्री चलने पर कितना समय लगता है, नहीं लगता है, सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। इसके लिए टेंशन बिल्कुल भी ना लीजिएगा। भारत का क्षेत्रफल तो आपने देख लिया। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है, इसे आप याद कर लीजिए। उत्तरी अक्षांश से उत्तरी अक्षांश के मध्य पूछेगा, आप इसे ध्यान रखिएगा। पूछा ही जाता है, प्रैक्टिस शीट में आता ही है। देशांतर रेखाएं क्या निर्धारित करती है? समय और अवस्थिति को। इंदिरा पॉइंट भारत का सुदूरस्थ दक्षिणतम बिंदु का नाम है इंदिरा पॉइंट। समझिए, इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार द्वीप पर स्थित है। पूछा जाता है कि इंदिरा पॉइंट कहाँ पर है? ग्रेट निकोबार द्वीप पर है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत का एकमात्र जिला कौन सा है जिसकी सीमा चार राज्यों को स्पर्श करती है? तो उत्तर प्रदेश का सोनभद्र जो जिला है, यहाँ पे जिला पूछा है, ध्यान दीजिएगा, भारत का एकमात्र जिला है जिसकी सीमा चार राज्य से लगती है, उत्तर प्रदेश का ये सोनभद्र है। ठीक है, भारतीय मानक समय जो रेखा है साढ़े बिरासी डिग्री, पांच राज्य, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है। आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपने समझा होगा और कोशिश की गई थोड़ा स्लो स्लो ही बोलकर बताने का, क्योंकि आपको शायद थोड़ा सा देखने में प्रॉब्लम हुआ होगा। भारत किस गोलार्ध में है? उत्तर पूर्वी गोलार्ध, आपने देखा ही था, स्टार्टिंग का ही आपका था ये पॉइंट। यहाँ पे इस पिक्चर को आपके लिए फिर से सेट किया गया है, आप अगर चाहें तो यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं। भारत का मैप को देखिए, गौर माता जो गुजरात आपको बताया गया था, पश्चिमी बिंदु यहाँ पर है, और जो आपका यहाँ पूर्वी बिंदु था ना, किबूती, किबू, किबिथू करके अरुणाचल प्रदेश में इस पॉइंट पे है। दोनों का अगर पूछे कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, 2933 किलोमीटर आपको बताना होता है, और ऊपर से नीचे का अगर आपसे पूछा जाता है तो 3214 किलोमीटर आप बता देंगे। आशा करता हूँ कि आप यहाँ तक अच्छे से समझ पाए होंगे। काफ़ी स्लो स्लो तोड़ तोड़ कर यहाँ तक बताया गया। अब आपको थोड़ा सा मेहनत करना है। मेहनत क्या करना है, तो मेहनत ये है कि आपको खुद से भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, ये वाला पेज भी कुछ उसी तरीके का है, ठीक है, क्योंकि कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट कट नहीं जाए इसके लिए इस तरह से क्लास वीडियो को आपके लिए प्रोवाइड करवाया गया है। थोड़ा सा मैनेज करिए यहाँ भी। अब खुद से आप पढ़ने की कोशिश करेंगे, साथ साथ में बोलते चलेंगे। भारतीय मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा एक दूसरे को कहाँ पर छत्तीसगढ़ में काटती है? भारतीय मानक समय रेखा पूछेगा और कर्क रेखा एक दूसरे को कहाँ पर, तो छत्तीसगढ़, याद आ गया, याद रहेगा, छत्तीसगढ़ में काटती है। कौन? तो भारतीय मानक समय रेखा और कर्क रेखा। भारत की मुख्य भूमि की तटीय लंबाई पूछा जाता है, बहुत बार पूछा गया है, इकसठ सौ किलोमीटर आप बताइएगा। म्यांमार की सर्वाधिक सीमा, नहीं ज़्यादा बड़ा करने से आपको स्क्रीन पर दिखेगा नहीं। म्यांमार की सर्वाधिक सीमा पूछेगा किस भारतीय राज्य से, अरुणाचल प्रदेश राज्य से लगती है। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में पूछा जाता है कौन सा स्थान है जनसंख्या की दृष्टि से, क्या बताएंगे? दूसरा स्थान है चीन के बाद। हो सकता है इस बार के जो ये आपका जनगणना होकर आएगा, मालूम चलेगा कि चीन को भी पीछे भारत ने छोड़ दिया है। नेक्स्ट पॉइंट को देखिए, असम की सीमा कुल कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से होकर लगती है, गुजरती है, तो आपको बताना है कितना, सात। रॉस द्वीप, नील द्वीप और हेवलॉक द्वीप का परिवर्तित नाम बताइए। रॉस द्वीप का आपको नेताजी सुभाष चंद्र बोस, नील द्वीप का बताना है क्या, शहीद द्वीप, और जो आपका हेवलॉक द्वीप है इसका नाम हो चुका है स्वराज द्वीप, इसे याद रखिएगा। भारत किस जल संधि द्वारा श्रीलंका से पृथक होता है? पाक जलडमरू संधि के द्वारा। भारत का कौन सा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से त्रिपुरा है घिरा हुआ?
चलिए नेक्स्ट पॉइंट को देखिए। भारत के जो महत्वपूर्ण चैनल हैं, नौ, ये जो नौ डिग्री चैनल है लक्षद्वीप और मिनिकॉय के बीच में बना हुआ है। आठ डिग्री चैनल है मालदीव और मिनिकॉय के बीच। ग्रेट या महान चैनल जो पूछा जाता है सुमात्रा के बीच में है, यानी कि इंडोनेशिया और निकोबार के मध्य में है। पाक स्ट्रेट आपसे पूछेगा, पाक स्ट्रेट जलडमरूमध्य जो है भारत और श्रीलंका के बीच में है। महिम, माहिम क्रीक करके है, जिसे आप निवेशिका के नाम से जानते हो। एक, एक पतली सी निवेशिका है मुंबई में। कच्छ की खाड़ी है पश्चिमी गुजरात में। खंभात की खाड़ी है पूर्वी गुजरात। नर्मदा और ताप्ती के मुहाना को आप कहते हो। लक्षद्वीप के बारे में आप यहाँ पे देखिए, खुद से आप ना कोशिश करिए थोड़ा सा इसे बोल करके पढ़ने का। अगर आपको ये पता हो अच्छी बात है, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा। दस डिग्री चैनल के बारे में पूछेगा यहाँ पे, तो दस डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार के बीच में है, ठीक है। डंकन पास पूछा जाता है, दक्षिणी अंडमान और लघु अंडमान के बीच में है। कोको स्ट्रेट है कोको द्वीप और उत्तरी अंडमान के बीच में। मन्नार की खाड़ी के बारे में पूछा जाता है तो यह ना दक्षिण पूर्वी तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में है। लक्षद्वीप सागर अगर पूछेगा तो लक्षद्वीप और मालाबार तट के बीच में है। खंभात की खाड़ी आपको बताया जा चुका है। टॉपिक जो है ना काफ़ी ज़्यादा कहिए कि क्रिटिकल है, जिन लोगों ने पहले नहीं देखा होगा उनके लिए काफ़ी मुश्किल हो सकता है, तो आप थोड़ा सा पेशेंस के साथ देखते चलिए, समझते चलिए। यही आपको है आपके एग्जामिनेशन में आपको पार करवाने वाला टॉपिक है Geography. देखिए भारत के साथ जो सीमा लगती है बांग्लादेश की वो है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की। चीन के साथ तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी यानी कि चौंतीस अट्ठासी किलोमीटर चीन के साथ। पाकिस्तान के साथ लगता है कितना, तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर का। नेपाल के साथ है आपका सत्रह सौ पचास, म्यांमार के साथ है सोलह सौ तैंतालीस, भूटान के साथ लगता है छः सौ निन्यानवे, अफगानिस्तान के साथ लगता है एक सौ छः किलोमीटर का। बांग्लादेश की सीमा रेखा को रेड क्लिफ, भारत और जो चीन है उसको मैकमोहन, पाकिस्तान के साथ आपको रेड क्लिफ रेखा ध्यान रखना है। पूछा जाता है सीमा से संबंधित भारतीय या भारतीय राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश की संख्या, तो बांग्लादेश से लगता है पाँच। इस तरह से आप पाँच वाले को देख लीजिए, चार वाले को याद कर लीजिए, ठीक है। चार में लगता है कौन कौन सा, इन दोनों को, म्यांमार और आप भूटान, म और भ को याद रख सकते हैं। बाद बाकी देखिए बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान और नेपाल के साथ पांच ऐसे राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश हैं जो लगते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आप इसे अच्छे से एक बार देख लीजिएगा। मैकमोहन रेखा और रेड क्लिफ के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है किसके किसके बीच क्या हुआ था, नहीं हुआ था, इसे आप एक नज़र देख लेंगे। सवाल यहाँ से भी बनकर आ सकता है आपके लिए।
भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः किस भूखंड का भाग था? गोंडवाना लैंड का भाग था। काफी बार प्रश्न पूछा जा चुका है। भारत में उपलब्ध पूरा चुंबकीय परिणामों यानी कि जिसे पर मैग्नेटिक रिजल्ट कहते हैं, इसके संकेत मिलते हैं कि इससे संकेत मिलता है कि प्राचीन काल में भारतीय भूखंड उत्तर दिशा की ओर विस्थापित हुआ था। अब यहाँ पे समझिए, कह रहा है कि भूगर्भिक संरचना की दृष्टि से भारत को नॉर्मली तीन भागों में विभाजित किया गया है। यहाँ पे काफ़ी लोग हैं जो कंफ्यूज करते हैं कितने भाग में, तीन भाग आपको याद रख लेना है। नंबर पहला हिमालय पर्वतीय क्षेत्र, सेकेंड उत्तर का मैदानी भाग, तीसरा हो जाएगा दक्षिण का प्रायद्वीपीय पठार। सही जवाब है। यहाँ पे आप हिमालय के समानांतर संरचनात्मक भाग देखिए, कह रहा है कि वलयों की तीव्रता तथा निर्माण आयु के आधार पर ट्रांस हिमालय या फिर आप इसे तिब्बत का क्षेत्र कहते हैं। फिर आपका बृहत हिमालय, महान हिमालय आता है, लघु या फिर मध्य हिमालय कहते हैं, बाह्य या फिर उप शिवालिक या फिर हिमालय शिवालिक के नाम से आप जानते हो। समझिएगा, कह रहा है कि हिमालय का निर्माण समानांतर वलय श्रेणियों से हुआ है। इनमें प्राचीनतम श्रेणी कौन सी है? तो बृहत हिमालय। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप थोड़ा सा समझिए, बार बार कहा जा रहा है, कहना तो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है, बट इस बात को समझिएगा। ये जो पॉइंट आप देख रहे हो ना, प्रैक्टिस सेट में यहीं से सवाल आता है और यहीं से आप लोग कंफ्यूज भी करते हैं, जिसकी वजह से कि एक गलती की वजह से काफ़ी पीछे हो जाते हैं बहुत सारे लोग। थोड़ा सा ध्यान से क्लास को देखिए, कोशिश की जा रही है धीरे धीरे बोलकर आपको बताने का, खुद भी आप समझने की कोशिश करिएगा। यकीन मानिए इस टॉपिक पे आपका पकड़ हो जाएगा, प्रैक्टिस सेट में आपका जो मार्क्स है ना वो काफ़ी हाई आना स्टार्ट हो जाएगा। डिपेंड करता है कि आप क्लास को कैसे देख रहे हो। देखिएगा, उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे विस्तारित समतल मैदान को क्या कहा जाता है? इसे आप भाबर कहते हो। उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे जो विस्तारित समतल मैदान है इसे कहा जाता है भाबर। हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश कौन सा है? शिवालिक बताना होता है। शिवालिक शैल समूह के दक्षिण में स्थित भाबर क्षेत्र किस संरचना का उदाहरण है? गिरिपद की स्थिति का ये उदाहरण है। शिवालिक श्रेणी के बारे में समझिए, इसकी औसत ऊंचाई पूछी जाती है तो लगभग 600 से 1200 मीटर के आसपास शिवालिक श्रेणी का एवरेज हाइट है। लघु हिमालय किन श्रेणियों के मध्य में स्थित है? लघु हिमालय पूछेगा, महान हिमालय और शिवालिक के बीच में है। ध्यान रखेंगे, लघु हिमालय पूछेगा किन श्रेणी के मध्य में, महान हिमालय और शिवालिक के बीच में है।
हिमालय की नवीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है पूछेगा, शिवालिक बता दीजिएगा। हिमालय की नवीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? शिवालिक है। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य कौन सी पर्वत श्रेणी स्थित है? सतपुड़ा श्रेणी है। नर्मदा और ताप्ती नदी के मध्य में कौन सा पर्वत श्रेणी है? सतपुड़ा श्रेणी, आप ध्यान रखिएगा। हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत जो श्रेणी है वो कौन सी है? हिमाद्री कहिए या फिर आप वृहत हिमालय कह सकते हो। हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी का नाम है हिमाद्री या फिर वृहत हिमालय। वृहत हिमालय जिसे आप ग्रेट हिमालयाज के नाम से जानते हो, इसकी औसत ऊंचाई है इकसठ सौ मीटर। वृहत हिमालय की औसत ऊंचाई इकसठ सौ मीटर आपको बताना होता है। पीर पंजाल श्रेणी किस राज्य में अवस्थित है? पीर पंजाल है जम्मू कश्मीर में। कहाँ पर है पीर पंजाल? जम्मू कश्मीर में। पूर्वी हिमालय की तुलना में पश्चिमी हिमालय में ट्री लाइन की ऊंचाई कम है। समझेंगे, पूर्वी हिमालय के कंपैरिजन में अगर पश्चिम हिमालय में जाएंगे ना तो ट्री लाइन की हाइट के बारे में पूछेगा तो वो कम है बता देना होता है। उत्तराखंड के पातल तोड़ कुएं किस भाग में पाए जाते हैं? ये तराई भाग में पाए जाते हैं। उत्तराखंड के पाताल तोड़ कुएं किस भाग में? तराई भाग में है, ध्यान रखिएगा। अक्साई चीन किस एरिया में है, किस क्षेत्र का है ये भाग? लद्दाख में है। पश्चिमी हिमालय प्रदेश के प्रमुख प्राकृतिक संसाधन क्या है? वन है। पश्चिमी हिमालय प्रदेश के प्रमुख प्राकृतिक संसाधन वन, ध्यान रखेंगे। भारत का प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला का नाम अरावली है। अरावली श्रेणियाँ की अनुमानित आयु है कितनी? साढ़े साढ़े पाँच सौ, देखिए छः सौ से लेकर के ना साढ़े पाँच सौ आप मान के रख सकते हैं, मिलियन वर्ष पहले का ये माना गया है। अगर पूछेगा अनुमानित आयु तो 600 से लेकर के 570 मिलियन वर्ष के ही बीच का ये अरावली पर्वत श्रेणी है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। सागर माथा नेपाल में किसे कहा जाता है? माउंट एवरेस्ट को। अरावली किस प्रकार की पर्वत श्रेणी है? अवशिष्ट पर्वत की। अरावली पूछेगा किस प्रकार की पर्वत श्रेणी है? अवशिष्ट पर्वत का ये श्रेणी है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम है अनाईमुडी, जिसका की हाइट है दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर और ये केरल में अवस्थित है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम अनाईमुडी बता दीजिएगा, केरल में है, दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर इसकी ऊंचाई है। नीलगिरी पर्वतमाला का विस्तार किन राज्यों में है? तो ये के तमिलनाडु और केरल में है। यहाँ पे ना काफ़ी लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम तो अनाईमुडी है, कहाँ पर है? देखिए सबसे ऊंची चोटी पूछेगा ना तो केरल बताइएगा, और यहाँ पे अगर पूछेगा कि नीलगिरी पर्वतमाला, तब आपको यहाँ पे तमिलनाडु और केरल में है, ये ध्यान रखेंगे। महाराष्ट्र एवं कर्नाटक के मध्य में स्थित पश्चिमी घाट को आप कोंकण तट के नाम से जानते हो। इलायची की पहाड़ियाँ किन राज्यों के मध्य में सीमा बनाती है? केरल और तमिलनाडु के बीच में इलायची की जो पहाड़ियाँ हैं ना, ये सीमा बनाती है किसमें किसमें? केरल और तमिलनाडु में। सेवराय पहाड़ियाँ किस राज्य में है? तमिलनाडु में। सेवराय पहाड़ियाँ कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट परस्पर नीलगिरी पहाड़ियों पर मिलते हैं। पूछा जाता है पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट कहाँ पर? तो नीलगिरी पहाड़ी पर ये मिलते हैं। भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी का नाम है केटू, गॉडविन ऑस्टिन कहा जाता है। 8611 मीटर इसकी क्या है? ऊंचाई है। देखिए यहाँ पे भारत का जो है ना मैप, आप इसे देखिए, भारत का जो भौतिक मैप है इसके बारे में यहाँ पे दिया गया है, जिसमें कि आपको बताया गया है कहाँ पर कौन सी नदी वगैरह, कौन सी पहाड़ी है। ये शायद आपको यहाँ पे देखने में प्रॉब्लम हो, फिर भी आपको ऐसा करके स्क्रीन पे ऐसा लगा दिया जा रहा है। आप इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम जितना बड़ा साइज में देख सकते हो आप देख लीजिए। अगर आपको अच्छे से दिख जाए तो अच्छी बात है। देखिए माना दर्रा, ध्यान देंगे, माना दर्रा उत्तराखंड को किससे अगर पूछेगा जोड़ता है, ये तिब्बत से जोड़ता है, ठीक है। नंदा देवी शिखर किस राज्य में है? उत्तराखंड में है नंदा देवी शिखर। अरावली श्रेणी का उच्चतम पर्वत शिखर का नाम है गुरु शिखर, जो कि 1722 मीटर है इसका ऊंचाई और ये राजस्थान में पड़ता है। अरावली श्रेणी का उच्चतम पर्वत शिखर पूछेगा तो आपको गुरु शिखर बताना होता है, ठीक है। और ऊंचाई पूछेगा 1722 मीटर है, कहाँ पर है? राजस्थान आपको बताना है। हिमालय की जो पर्वत श्रेणी है ना, जिसका नाम है अराकान योमा, ये किस देश में स्थित है? आपको क्या बताना है? म्यांमार। हिमालय पर्वत की एक श्रेणी नाम है अराकान योमा, ये किस देश में है? म्यांमार में आपको बता देना है। नेक्स्ट पॉइंट समझिए, कुल्लू घाटी। कुल्लू घाटी किन पर्वत श्रेणियों के बीच में है? धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में कुल्लू घाटी पर्वत श्रेणियां स्थित है।
पालघाट दर्रा पूछेगा किन पहाड़ियों के बीच में है, तो पालघाट दर्रा नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के बीच में है। क्या है भाई नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के बीच? पालघाट दर्रा। सिक्किम में क्या है, कौन सा पास, कौन सा दर्रा? नाथुला। आप देख देख रहे हो ना, सिक्किम में क्या है, नाथुला दर्रा है। आइए अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। देखिए लिपुलेख, माना और नीति दर्रा कहाँ पर है? ये सारे उत्तराखंड में है। कौन कौन से? लिपुलेख, माना और नीति दर्रा। रोहतांग दर्रा किस राज्य में है? रोहतांग है हिमाचल प्रदेश में। यहाँ पर समझिए बॉक्स में क्या है, कह रहा है पूर्वी हिमालय में औसत जो हिम रेखा है, जैसे आप स्नो लाइन कहते हो, 3500 मीटर की ऊंचाई पर और पश्चिमी हिमालय में 2500 मीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है। कह रहा है पूर्वी हिमालय में औसत हिमरेखा 3500 मीटर की ऊंचाई पर और पश्चिमी हिमालय में 2500 मीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है। भारत का सबसे बड़ा हिमनद कौन सा है? सियाचिन है, जो कि कहाँ पर है? लद्दाख में है। भारत का सबसे बड़ा हिमनद पूछेगा सियाचिन लद्दाख में है। चौराबाड़ी ग्लेशियर कहाँ पर है? तो चौराबाड़ी ग्लेशियर केदारनाथ मंदिर के उत्तर में उत्तराखंड में है। मेघालय का पठार किसका भाग है? मेघालय का पठार प्रायद्वीपीय भारत का भाग है। भारत के प्रायद्वीपीय पर्वत किस काल में निर्मित हुए थे? यह सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत के प्रायद्वीपीय पर्वत किस काल में निर्मित हुए थे? पैलियोजोइक महाकल्प काल में। नेक्स्ट पॉइंट है, अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य में कौन सा पठार स्थित है? मालवा का पठार आपको बताना है। अरावली और विंध्य श्रृंखला के बीच में कौन सा पठार है? मालवा का पठार राइट आंसर है। दंडकारण्य क्षेत्र कहाँ पर अवस्थित है? तो दंडकारण्य क्षेत्र जो है छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के मध्य में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, लघु हिमालय एवं शिवालिक श्रेणी के मध्य में किस विस्तृत समतल संरचनात्मक स्थल को पूर्व में द्वार तथा पश्चिम में दून के नाम से जाना जाता है? समझिएगा फिर से थोड़ा सा, लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणी के मध्य में पूछेगा विस्तृत समतल संरचनात्मक स्थल को पूर्व में द्वार पश्चिम में दून के नाम से जाना जाता है। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन तो है नहीं, किस क्या कुछ तो है नहीं, जब ये रहेगा प्रैक्टिस सेट में तब वहाँ पे कंफ्यूजन जो होता है वो आपको पता चलेगा, इसलिए थोड़ा ध्यान से देखेंगे।
भारत का औसत समुद्र तल किस तट से मापा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, चेन्नई से। भारत की समुद्र तट रेखा की कुल लंबाई पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर है। भारत की समुद्र तट की कुल लंबाई पूछेगा पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर की है। किस राज्य की तटीय सीमा सबसे लंबी है? गुजरात की सबसे लंबी है। कितना है? बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर की। भारत के कितने राज्य समुद्री तट रेखा से लगे हुए हैं? नौ राज्य हैं। केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं बताइए? चार केंद्र शासित प्रदेश आपको बताना है। अब बताइए कौन कौन सा है, चलिए देखते हैं। पहला गुजरात, फिर महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, गोवा, पुडुचेरी, दादरा व नगर हवेली और दमन दीव है, अंडमान निकोबार है और लक्षद्वीप है। आप ना इसे याद कर लीजिए, आप स्क्रीनशॉट लेकर के ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिए या फिर क्लास को यहाँ पे आप रोक लीजिए, अच्छे से समझिए, पढ़िए। भारत के तटीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेश वाला जो राज्य है, जो कि तटीय वाला राज्य है, ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सवाल यहाँ से आता है। इस क्लास को आप पहले देख लीजिए। अगर आपको लग रहा हो इतना जो नौटंकी किया जा रहा है ना बोलने के टाइम में, क्या ये सही है नहीं है, एक लाइन से पढ़ के बस बता दिया जाए, आप लोग मैनेज कर लेंगे। अगर हाँ तो आप कमेंट करिए। अगर किसी को बोरिंग लग रहा हो नहीं, इसी तरह से आप क्लास को थोड़ा सा देखिए, घुमा फिरा कर समझने की कोशिश करिए। मेरे द्वारा एक बात बार बार कहा गया है, सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए एक बार वाला कहावत है। आप महंगा रोने वाला काम करिए, थोड़ा ध्यान से देखने की कोशिश करिए, समझने की कोशिश करिए। अगर आप इसे अच्छे से कर लेते हो, फिर जो आपका प्रैक्टिस सेट में मार्क्स जब अच्छा आएगा तो यकीन मानिए कि आप लोगों के साथ साथ मेरे लिए भी बहुत ज़्यादा खुशी की ही बात रहेगी। इसीलिए थोड़ा सा अच्छे से नॉर्मली तरीके से आपको बताया जा रहा है। अगर ऐसा नहीं चाहिए होगा तो आप कमेंट करिएगा, ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप ही लोगों के लिए थोड़ा सा क्या कहें उसको, रिझा रिझा के बोलना शायद कह सकते हैं। प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक भूगोल में रत्नाकर नाम किसका सूचक था? हिंद महासागर का। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के समुद्री तट का नाम है कोरोमंडल। कन्याकुमारी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? केप कोमोरिन के नाम से जानते हैं। कन्याकुमारी को किस अन्य नाम से? केप कोमोरिन के नाम से आप जानते हो। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? सैंडल पीक उसका नाम है। किसका नाम है सैंडल पीक? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में जो सबसे ऊंचा पीक है, चोटी है, उसका नाम है सैंडल पीक। सैंडल का यह सैडल पीक है।
देखिए, सतलज व सिंधु नदी के मध्य स्थित हिमालय के भाग को कश्मीर हिमालय या आप पंजाब हिमालय के नाम से जानते हो। फिर से समझिए, सतलज और सिंधु नदी है ना, इसके जो बीच वाला हिमालय का एरिया है ना, इसको कश्मीर या पंजाब हिमालय के नाम से जाना जाता है। अंडमान व निकोबार द्वीप समूह स्थित है कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या है टोटल पाँच सौ बहत्तर। दस डिग्री चैनल किन दो द्वीपों को अलग करती है? अभी आपने देखा भी था थोड़ी देर पहले बॉक्स में, ये ना अंडमान को निकोबार से अलग करती है। कौन? तो दस डिग्री चैनल, ध्यान रखिएगा दस डिग्री। नेक्स्ट पॉइंट है बैरन द्वीप। तो देखिए बैरन द्वीप कहाँ पर है? तो बंगाल की खाड़ी में। श्रीहरिकोटा द्वीप कहाँ पर अवस्थित है? तो पुलकिट झील के पास में है श्रीहरिकोटा द्वीप। नेक्स्ट पॉइंट पॉइंट है राम सेतु कहाँ से प्रारंभ होता है? धनुषकोडी से राम सेतु, जिसे आप आदम ब्रिज के नाम से जानते हो, ये स्टार्ट होता है। लक्षद्वीप कहाँ पर अवस्थित है? तो लक्षद्वीप ना अरब सागर में है। भारत का कौन सा द्वीप समूह प्रवाल निर्मित करता है? लक्षद्वीप जो है भारत का द्वीप समूह प्रवाल निर्मित करता है। नेक्स्ट पॉइंट है मिनिकॉय द्वीप जो है भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है। भारत एवं श्रीलंका के मध्य में कौन सा द्वीप है? पंबन द्वीप है। कहाँ पर? रामेश्वरम में पड़ता है। भारत और श्रीलंका के मध्य में पंबन द्वीप है। कहाँ पर है? रामेश्वरम आपको बताना है। द्वीपों पर बसा हुआ भारत का सबसे बड़ा नगर का नाम मुंबई है। कोरी क्रीक कहाँ पर है? कच्छ के रण में कोरी क्रीक अवस्थित है। सर क्रीक विवाद किन दो देशों के बीच में है? भारत और पाकिस्तान के बीच में होता है ना कि सर की लड़ाई वाला सिचुएशन हमेशा रहता है, इसीलिए आप इसे ध्यान रखिएगा। बुर्जील व बनिहार दल, बनिहाल जो दर्रा है किस पर्वत श्रेणी के अकॉर्डिंग है? तो ये पीर पंजाल के श्रेणी में आता है, ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे हिमालय के कुछ जो ऊँचे शिखर हैं, प्रमुख जो जो शिखर हैं और किस देश में स्थित है, दोनों यहाँ पे चीज़ को समझते चलिएगा। सबसे पहला यहाँ पे है माउंट एवरेस्ट, नेपाल देश में पड़ता है। के टू जो है, या फिर जिसे आप गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जानते हो, भारत और पीओके में आप कह सकते हो, ठीक है। अगर माउंट एवरेस्ट का ऊंचाई पूछता है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस बता बताना है। के टू का पूछेगा छियासी सौ ग्यारह बता दीजिएगा। कंचनजंगा भारत और नेपाल की सीमा पर है, पचासी सौ छियासी इसका क्या है ऊंचाई है। मीटर में सारे यहाँ पे दिए हुए हैं, इसे आप ध्यान रखिएगा। मकालू के बारे में पूछता है, नेपाल में है चौरासी सौ इक्यासी मीटर इसका ऊंचाई है। धौलागिरी नेपाल में है आठ हज़ार एक सौ सड़सठ मीटर ऊंचाई है। नंगा पर्वत भारत में है आठ हज़ार एक सौ छब्बीस मीटर ऊंचाई है। अन्नापूर्वा पूछता है, अन्नपूर्णा ये नेपाल में ही है, आठ हज़ार इक्यानवे मीटर इसकी ऊंचाई है।
नंदा देवी पूछेगा, भारत में है, 7816 मीटर इसकी ऊंचाई है। कामेत भारत में सतहत्तर सौ छप्पन मीटर। नामचा बरवा तिब्बत यानी कि चीन में पड़ता है, सतहत्तर सौ बिरासी मीटर। गरुला मंधता तिब्बत यानी कि चीन में पड़ता है, 7728 मीटर इसकी ऊंचाई है। किसी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करने वाला मुख्य कारक कौन सा है? अक्षांशीय अवस्थिति आपको बता देना है। अब यहाँ से आपको ना देखिए समझिएगा, कह रहा ना जलवा, यहाँ से जलवायु यानी कि क्लाइमेट टॉपिक पे आ चुके हैं, ध्यान रखिएगा। कह रहा है किसी क्षेत्र की जलवायु को निर्धारित करने वाला मुख्य कारक कौन सा? अक्षांशीय अवस्थिति, अक्षांशीय जो कंडीशन है ना उसी के अकॉर्डिंग मौसम वगैरह चेंज होता है। तो यहाँ पे आपको लैंड फॉर्म्स एक वर्ड याद रखना है, ठीक है, यूज किया गया है लैंड फॉर्म्स का। ये ना जलवायु को प्रभावित करता है कैसे, तो देखिए सारा कुछ का यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में आपको बता दिया गया है किस किस चीज़ को करता है, ठीक है। जैसे में एल से आपका लेटीट्यूड होता है या अक्षांश, ए से एल्टीट्यूड यानी कि ऊंचाई, एन से आपका हो गया नियरलेस, नियरेस्ट फ्रॉम सी, समुद्र से निकटता की कंडीशन पे, डायरेक्शन ऑफ विंड यानी कि पवन की दिशा से, फॉरेस्ट वन से यानी कि ओशियन करेंट्स होगा तो समुद्र के जलधारा की वजह से, रेनफॉल मतलब वर्षा की वजह से, माउंटेन मतलब पहाड़ या पर्वत, एस से होता है सोयल, सोयल मतलब मिट्टी की वजह से। ये सारे पॉइंट यहाँ पे आप देखेंगे, इनकी वजह से क्या-क्या होता है आप समझ पाए। ये सारे जलवायु को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक हैं। भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा क्या कहलाती है? तो ये दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व आपका हो जाएगा। भारत के उत्तरी पश्चिमी मैदान में शीत ऋतु में किसके प्रभाव से वर्षा होती है? पश्चिमी जो विक्षोभ है इसके प्रभाव से भारत का जो उत्तर पश्चिम वाला मैदान का एरिया है इसमें ना शीत ऋतु में क्या होता है, वर्षा होती है। भारत के किन राज्यों में शरद ऋतु में वर्षा होती है? तो पंजाब और तमिलनाडु भारत के ऐसे राज्य हैं जहां पर शरद ऋतु में भी बारिश होती है। बस ये दो राज्य आपको ध्यान रख लेने हैं। भारत में औसत वार्षिक वर्षा पूछा जाता है 125 सेंटीमीटर आपको बताना है। भारत में सर्वाधिक वर्षा किन क्षेत्र में, किन एरिया में होता है? पश्चिमी घाट, पूर्वी हिमालय और मेघालय में होता है। भारत में उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाई जाती है तथा यहाँ सर्वाधिक वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून द्वारा होती है। जलवायु को मानसूनी जलवायु कहा जाता है। आइए नेक्स्ट पॉइंट को देखिए। भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च ताप और निम्न दाब हिंद महासागर से वायु का कर्षण करते हैं, जिसके कारण प्रवाहित होती है क्या? तो दक्षिणी दक्षिणी पश्चिमी मानसून बहती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, व्यापारिक पवन किसे कहा गया है? ठीक है ना, व्यापारिक पवन जीरो से तीस डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश के मध्य में बहने वाली पवन है। ये पवनें उपोष्ण उच्च वायु दाब कटिबंध से विषुवतीय निम्न वायुदाब कटिबंध की ओर क्या होती है? बहती है। उत्तरी गोलार्ध में इन्हें उत्तर पूर्व व्यापारिक पवन तथा दक्षिणी गोलार्ध में इन्हें दक्षिण पूर्व व्यापारिक पवन कहा जाता है। आइए नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। कह रहे भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून का समय सामान्यतः कब से कब तक? तो जून से लेकर के सितंबर तक के समय में रहता है। भारत में दक्षिणी पश्चिमी मानसून का समय फिक्स किया गया है जून से सितंबर तक। भारत में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है कहाँ पर? केरल राज्य में। भारत में नॉर्वेस्टर की उत्पत्ति कहाँ पर हुई है? छोटा नागपुर पठार में हुई है। भारत में नॉर्वेस्टर की उत्पत्ति पूछेगा, छोटा नागपुर पठार आपको बताना होता है। तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन से होते हैं? नवंबर दिसंबर वाले होते हैं। तमिलनाडु में मानसून के नॉर्मली महीने कौन से? नवंबर दिसंबर है। भारतीय मानसून को प्रवाहित प्रभावित करने वाले जो घटक हैं वो तिब्बत का पठार, जेट स्ट्रीम, एल नीनो और जो ला नीना है, ये सारे की वजह से क्या होता है, भारत में मानसून आना आने का कंडीशन रहता है इन्हीं सब की वजह से। उत्तरी पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है तमिलनाडु। भारत के किन क्षेत्रों में औसत वर्षा, जो वार्षिक वर्षा है, ये होती है कितनी? देखिए भारत के कह रहा है कि किन क्षेत्रों में औसत वार्षिक वर्षा 200 मिलीमीटर होती है ना, तो जम्मू कश्मीर और पश्चिमी राजस्थान में आपको बताना होता है। अमृतसर एवं शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित है, किंतु उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण क्या है? तो उनकी ऊंचाई में भिन्नता आना। दैनिक तापांतर किस स्थान पर पाया जाता है? ये राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में पाया जाता है। इसे याद रखिएगा, पूछेगा दैनिक तापांतर किस राज्य में पाया जाता है, तो राजस्थान के मरुस्थलीय एरिया में पाया जाता है। यहाँ पे एक पॉइंट था, क्या था समझिए। भारत में मानसून के प्रस्फोट के लिए कहेगा किसे उत्तरदायी माना गया है, तो ये पूर्वी जेट प्रवाह को माना गया है, इसे आप ध्यान रख लीजिएगा। आ जाइए अब नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि आपका मृदा टॉपिक है, यानी कि सॉइल से यहाँ पे आप देखने वाले हैं क्लास को।
देखिए, मृदा शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द सोलम से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है फर्श यानी कि फ्लोर। भारत के सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी मृदा पूछेगा तो जलोढ़ कहिए या फिर आप कछारी कह सकते हो, मिट्टी पाई जाती है भारत में सबसे ज़्यादा। रेगुर मृदा को किस अन्य नाम से, रेगुर को आप काली मिट्टी के नाम से जानते हो और ये कहाँ पर पूछेगा इसका सबसे ज़्यादा विस्तार है तो महाराष्ट्र में है। मालवा पठार किस मृदा की अधिकता, तो यहाँ पे पूछेगा ना मालवा की पठार में तो काली मृदा आपको बता देना है। काली मृदा न स्वतः जुताई वाले मृदा भी कहा जाता है, जिसमें सिंचाई की कम आवश्यकता पड़ती है। यह मृदा कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है। पीला रंग फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है, जबकि लाल रंग लोहे के ऑक्साइड के कारण होता है। लेटेराइट मृदा मुख्यतः किन राज्यों में पाई जाती है? कर्नाटक, केरल और महाराष्ट्र में लेटेराइट मृदा पाई जाती है। लोहे की मात्रा अधिक होने के कारण कौन सी मृदा दिनों दिन अनुर्वर होती जा रही है? लेटेराइट बता देंगे। मृदा की क्षारीयता को कम करने के लिए किसका प्रयोग? जिप्सम का यूज किया जाता है। मृदा की क्षारीयता को कम करने के लिए जिप्सम का यूज किया जाता है। लेटेराइट मृदा भारत में मुख्यतः कहाँ पर? तो मालाबार तटीय प्रदेश में लेटेराइट मृदा पाई जाती है। सबसे कम जल धारण क्षमता किस प्रकार के मृदा में है? तो बलुई, बलुई जो दोमट मिट्टी होती है इसमें होती है। पौधे को सबसे अधिक जल किस प्रकार के मृदा से प्राप्त होती है? चिकनी मिट्टी से। मृदा की उर्वरता बढ़ाने के लिए, उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल लगाई उगाई जाती है? तो दलहनी फसल उगाई जाती है। देखिए, कह रहा है चंबल घाटी का निर्माण किस भौगोलिक प्रक्रिया से हुआ है? आपको ध्यान रखना है अवनालिका अपरदन से हुआ है। चंबल घाटी का निर्माण किस भौगोलिक प्रक्रिया से? अवनालिका अपरदन से हुआ है। चाय बागानों के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त है? लेटेराइट हो जाएगा राइट आंसर। दोमट मृदा में कौन कौन से कण पाए जाते हैं? इसमें गाद, मृत्तिका और रेत पाए जाते हैं। भारत की मृदाओं में किस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी है बताइए। तो भारत की मृदा में पूछेगा किस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी है तो जस्ता की। गंगा के मैदान की पुरानी जलोढ़ मृदा जो है कहलाती है बांगर। अम्लीय मृदा को कृषि योग्य बनाने हेतु किस खनिज का प्रयोग किया जाता है? लाइम या फिर चूना आप कहिए। भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा किस राज्य में पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में। लवणीय मृदा में नाइट्रोजन व चूने की अल्पता पाई जाती है।
जैव मृदा का रंग नीला होता है, क्यों? क्योंकि ना अम्लीय और जो फेरस आयरन है इसके वजह से जैव मृदा का रंग कैसा होता है? नीला। यह भी सवाल पूछ लेगा कैसा होता है, नीला बताना है। पश्चिमी राजस्थान के मृदा किस खनिज की अधिकता पाई जाती है? तो कैल्शियम की। समझेंगे, पूछेगा पश्चिमी राजस्थान के मृदा में किस खनिज की अधिकता पाई जाती है, तो आपको कैल्शियम की बताना होता है। मरुस्थलीय मृदा में किस पोषक तत्व का अभाव रहता है? नाइट्रोजन, आपको ध्यान रखना है। मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? वनारोपण यानी कि वन लगा करके, वन लगा करके इसको आप क्या कर सकते हैं, रोक सकते हैं। पीएच मान के अनुसार मृदा की जो है प्रकृति बताई गई है, ठीक है। देखिए अगर एक से छः तक पीएच मान है उसे अम्लीय मिट्टी कहा जाता है, सात को उदासीन जैसा कि पानी में भी होता है, और आठ से चौदह तक को क्षारीय मृदा कहा गया है, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपने अभी तक जो क्लास देखा इसे देखकर आप काफ़ी कुछ सीखे होंगे। अब यहाँ से आ जाते हैं प्राकृतिक वनस्पति जो टॉपिक है इसको देख लीजिए। भारत के सर्वाधिक वृहद क्षेत्र में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन क्षेत्रों में औसत वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है, बताइएगा। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण के संस्थापक सर जॉर्ज किंग थे तथा इसकी स्थापना 13 फरवरी उन्नीस सौ, अठारह सौ नब्बे को हुई थी। अब यहाँ पे इस पॉइंट को समझिए जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत में सिनकोना वृक्ष कहाँ पर? दार्जिलिंग में पाई जाती है। कत्था बनाने हेतु किस वृक्ष की लकड़ी का प्रयोग करते हैं? खैर का। सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त बहुउद्देशीय वृक्ष का उदाहरण है खिजरी के नाम से आप जानते हो। भारत में वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ था? वर्ष 1980 में हुआ था। सागौन तथा साल के वृक्ष किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन में सागौन का और जो साल का है पेड़ ये पाया जाता है, जो कि काफ़ी महँगा रहता है। पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण पेटी में देवदार वृक्ष का बाहुल्य है। बांस जिसे बम्बू कहते हो की कौन सी प्रजाति छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक पाई जाती है? नाम है उसका लाठी बांस, आप ध्यान रखिएगा। देखिए भारतीय वन जो प्रबंधन संस्थान है ना, इस पॉइंट को देखिए, इसकी स्थापना पूछा जाता है कब हुआ था? 1982 में। पूछेगा कहाँ पर? भोपाल, आपको बता देना होता है।
नेक्स्ट पॉइंट को देखिए, समझिए। लंबी जड़ों और नुकीले कांटों का शूलयुक्त झाड़ियों और लघु वृक्षों वाले वन सामान्यतः पाए जाते हैं राजस्थान में। संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन की नवीन रिपोर्ट के अनुसार वार्षिक स्तर पर वन क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा वृद्धि में भारत को विश्व में कौन सा स्थान, भारत को आठवां स्थान मिला है पूरे वर्ल्ड में। भोजपत्र जो होता है ना, जो खा, भोज खाने वाला जो पत्तल रहता है, जैसे पत्तल कहते हैं, वो कहाँ पर? हिमालय में पाया जाता है। देखिए, पलाश के वृक्ष को जंगल की आग भी कहा जाता है। भारत के किस राज्य में सागौन के वन पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में। समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाए जाने वाला वृक्ष कौन सा है? देवदार। याद रखने का तरीका, देव आप याद रख सकते हैं, देव कहाँ ऊपर रहते हैं। तो समुद्र तल से पूछेगा सर्वाधिक ऊंचाई पर, तब आपको बताना होता है देवदार। चिपको आंदोलन के प्रणेता थे कौन? सुंदरलाल बहुगुणा। भारतीय वन सर्वेक्षण की जो स्थापना है वो कब हुई थी? एक जून उन्नीस सौ इक्यासी को। भारत में मैंग्रोव वनस्पति कितने क्षेत्रफल में विस्तृत है, मतलब फैला हुआ है? चार हजार नौ सौ बिरानवे वर्ग किलोमीटर एरिया में 2021 का जो रिपोर्ट आया था उसके अकॉर्डिंग आपको बताया गया। देखिए यहाँ पे आपको अच्छे से बता दिया गया है कि पश्चिमी हिमालय क्षेत्र कहाँ से कहाँ तक है, तो कुमायूं से ये कश्मीर से कुमायूं तक फैला हुआ है। पूर्वी हिमालय क्षेत्र जो है ये सिक्किम से दार्जिलिंग, दार्जिलिंग तक है। असम क्षेत्र में पूछेगा ब्रह्मपुत्र और सुरमा घाटी आता है। सिंधु का मैदानी क्षेत्र में अगर पूछता है पंजाब, पश्चिमी राजस्थान और उत्तरी गुजरात का मैदान आता है। गंगा का मैदानी क्षेत्र में कछारी मैदान आता है। दक्कन क्षेत्र में भारतीय प्रायद्वीप समग्र भूमि आता है। मालाबार तट जो है ये प्रायद्वीपीय तट में और अंडमान क्षेत्र हो जाएगा अंडमान द्वीप में आता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट यह अभी आप देख रहे हो, यहाँ से एक सवाल हर एक एग्जामिनेशन में फिक्स रहता है। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट जो शोध संस्थान है, इसका स्थापना किस एरिया में और किस राज्य में है, सब यहाँ पे देख लीजिए। फॉरेस्ट रिसर्च पूछेगा 1906 में ये इसकी स्थापना हुई थी, कहाँ पर? देहरादून में, और ये उत्तराखंड में पड़ता है। एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट पूछे, पूछेगा तो उन्नीस सौ पचासी में जोधपुर यानी कि राजस्थान में। Institute of wood science and and जो टेक्नोलॉजी है 1938 बेंगलुरु यानी कि कर्नाटक में इसकी स्थापना की गई थी। रेन फॉरेस्ट, फॉरेस्ट रिसर्च के बारे में पूछेगा तो 1988 जोरहाट असम में आपको यहाँ पे बता देना है।
अगर आपसे पूछता है कि institute of forest genetics and tree breeding 1988 में कोयम्बटूर जो कि तमिलनाडु में पड़ता है, यहीं पर इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट पॉइंट पे आइए, अगर पूछता है centre of social forestry and eco rehabilitation तो उन्नीस सौ बिरानवे में प्रयागराज में आपको बताना है, जो कि उत्तर प्रदेश में आपका है। हिमालयन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट पूछेगा 1977 में, साथ ही साथ एडवांस सेंटर फॉर बायोटेक्निक, ये जो बायोटेक्नोलॉजी है एंड मैंग्रोव फॉरेस्ट है, ये भी उन्नीस सौ, ये उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था, इसे आप ध्यान रखिएगा दोनों को, ठीक है। कहाँ पर? एक है शिमला में, शिमला में है हिमालय फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट जो है, और एडवांस सेंटर फॉर पूछेगा तो उन्नीस सौ संतानवे हैदराबाद, आपको तेलंगाना यहाँ पे बता देना है, ठीक है। इतना छोटा लिखा हुआ है ना, खुद भी देखने में प्रॉब्लम हो रहा है ना, अभी सतहत्तर और संतानवे एक करने वाले, तो ध्यान देंगे फिर से। हिमालयन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है 1977 शिमला हिमाचल प्रदेश में, और advance centre for biotechnology and mangrove forest पूछेगा 1997 यानी कि उन्नीस सौ संतानवे में हैदराबाद यानी कि तेलंगाना में इसकी स्थापना की गई थी। ट्रॉपिकल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट पूछता है उन्नीस सौ अठासी जबलपुर यानी कि मध्य प्रदेश में। Institute of forestry research and human resource development पूछेगा उन्नीस सौ पंचानवे छिंदवाड़ा, छिंदवाड़ा कहाँ पर, आपको ध्यान रखना है मध्य प्रदेश में ये पड़ता है। आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपने अच्छे से समझा होगा। अब फिर से ध्यान से देखिए, इंस्टीट्यूट ऑफ फॉरेस्ट प्रोडक्टिविटी अगर पूछेगा उन्नीस सौ तिरानवे रांची झारखंड में स्थापना की गई थी। Indian plywood industries research and training institute पूछा जाता है उन्नीस सौ बासठ बेंगलुरु यानी कि कर्नाटक में इसकी स्थापना की गई थी। Indian institute of forest management पूछेगा भोपाल में है मध्य प्रदेश में, उन्नीस सौ बिरासी में इसकी स्थापना की गई थी। अगर आपसे पूछेगा जी बी पंत हिमालयी पर्यावरण एवं विकास संस्थान किस राज्य में, उत्तराखंड में, कहाँ पर, अल्मोड़ा में, कब, उन्नीस सौ अठासी में स्थापना की गई थी। उष्णकटिबंधीय वनस्पति उद्यान और अनुसंधान संस्थान 1979 तिरुवनंतपुरम केरल में इसकी स्थापना की गई थी। आ जाइए अब जैव विविधता, भारत के राष्ट्रीय उद्यान। तो आज के इस क्लास को बस यहीं तक रहने देते हैं। आशा करता हूं कि आप लोग यहाँ तक ध्यान से देखे होंगे, बोर नहीं हुए होंगे। अगर आपको इस क्लास के बारे में कुछ भी कहना हो कमेंट करके आप बताइए। काफ़ी इम्पॉर्टेंट Geography आपके हर एक एग्जामिनेशन के व्यू से है। आपने क्लास को कितने अच्छे तरीके से देखा वो आप पे अब छोड़ा जा रहा है।
इसका और भी पार्ट दो तीन चार पार्ट में होगा तो छोटा-छोटा क्लास करके दिया जाएगा। अगर आप लोग क्लास से सहमत होंगे तब तो वीडियो को लाइक बस कर दीजिए, काम चलेगा। क्लास अच्छा लगा तो आप कमेंट कर सकते हैं क्लास अच्छा लगा। पता नहीं क्यों आप लोग कमेंट वगैरह करते ही नहीं हैं, शायद हो सकता है कमेंट करने का आपको यूट्यूब वगैरह से पैसा लगता होगा, है ना। अगर कुछ कमेंट कर देंगे क्लास अच्छा था, ठीक था, क्या सही किया जाए नहीं किया जाए, क्लास अच्छा था तो बस इतना लिख दीजिए अच्छा लगा क्लास। उसको भी टाइप करने में पता नहीं क्या क्या प्रॉब्लम होता है आप लोगों को, है ना। कोई दिक्कत नहीं है, नहीं करना है, जैसा ठीक लगे सही है। इस क्लास के बारे में कुछ कहना हो आपको, आपके अच्छाई के लिए क्लास में अगर कुछ सुधार चाहिए होगा आप खुद से कमेंट करेंगे। नेक्स्ट वाले क्लास में इस टॉपिक को, भारत के राष्ट्रीय उद्यान को पढ़ने के बाद यहाँ से वन लाइनर देखेंगे। भारत का सबसे बड़ा वनस्पति उद्यान कहाँ पर है? कोलकाता में है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में किसके लिए? एक सींग वाले गेंडा के लिए फेमस है। महात्मा गांधी मरीन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में है। इसे वैसे भी नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आशा करता हूँ कि आपको क्लास देखकर अच्छा लगा होगा। जैसा भी हो आप लोग लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा क्लास ठीक था, इतना देर का क्लास आप लोगों के लिए सही रहेगा नहीं रहेगा, जो भी हो कमेंट कम से कम कर दीजिएगा।